HAMIRPUR जिला की पुलिस चौकी गलोड़ के तहत गलोड़ बाजार में कांगड़ा सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक के एटीएम को तोड़ने का प्रयास किया गया। एटीएम में लगभग चार लाख तेरह हजार दो सौ रुपये थे, जो कि सुरक्षित हैं, क्योंकि चोर एटीएम के चेस्ट तक पहुंचने में नाकाम रहे। पुलिस चौकी गलोड़ ने मामला दर्ज कर छानबीन शुरू कर दी है। सीसीटीवी के आधार पर पुलिस ने आरोपी को भी धर दबोचा है। मंगलवार सुबह कांगड़ा कोऑपरेटिव बैंक कर्मचारी प्रदीप कुमार रोजमर्रा की तरह बैंक कार्यालय पहुंचे तो उन्होंने एटीएम को टूटा हुआ पाया, जिसकी सूचना पुलिस चौकी गलोड़ व प्रबंधक पवन कुमार को दी गई। चौकी प्रभारी विक्रम सिंह ने तत्काल मौके पर पहुंचकर छानबीन करते हुए सीसीटीवी कैमरे की फुटेज को खंगाला। सीसीटीवी फुटेज के देखने के बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए सुरेंद्र कुमार पुत्र रमेश चंद गांव गोइस डाकखाना गलोड़ तहसील नदौन HAMIRPUR को गिरफ्तार किया है। उधर कांगड़ा बैंक के प्रबंधक पवन कुमार से एटीएम की सुरक्षा में तैनात सिक्योरिटी गार्ड के बारे में बात की गई तो उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी गार्ड कंपनी की ओर से तैनात है, उसने हमें छुट्टी की कोई सूचना नहीं दी थी। पुलिस चौकी प्रभारी गलोड़ विक्रम सिंह ने बताया कि आरोपी को गिरफ्तार कर आगामी कार्रवाई की जा रही है।